श्री गनेशाय नमह, अत श्री पद्म पुरानां तर्गत, माग मास महात्मिय सत्रहवा अध्याय, अपसरा कहने लगी कि हे राक्षस, वो ब्राहमन कहने लगा कि इंद्र इस प्रकार अपनी अम्रावती पुरी को गया, सो हे कलियानी, तुम भी देवताओं से सेवा किये जाने वाले प्रयाग में माग मास में सनान करने से निशपाप होकर स्वर्ब में जाओगी, सो मैंने उस ब्राहमन के यह वच्चन सुनकर उसके पैरों में पढ़कर प्रनाम किया और घर में आकर सब भाई बांधव, नौकर चाकर धनादिक त्याक कर शरीर को नश्ट होने वाली वस्तु समझ कर घर से निकली और माग में गंगा यमुना के संगम पर जाकर सनान किया, सो हे निशाचर, तीन दिन के सनान से मेरे सब पापनाष्ट हो गए और सताइस दिन के पून्य से मैं देवता हो गई और पारवती जी की सखी होकर सुख से निवास करती हूँ, इसलिए मैं प्रयाग के महात्मिय को याद करके सब देवताओं के सहित माग में प्रयाग सनान क तुम्हारी दाड़ी और मूंचे बहुत बड़ी बड़ी हो गई है और पारवती की गुफा में वास करते हो। मैंने राजा, पापी, शूत तथा वैश्यों से अनेक प्रकार के दान लिए। गनेशाए नमा, अत्ष्वी पद्म पुरानान तरगत, माग मास महात्मिय अध्याए दस्वा, यमदूत कहने लगे कि हिवैशिय एक बार भी गंगाजी में सनान करने से मनुष्य सब पापों से छूटकर अत्यंत शुदह हो जाता है। जो मनुष्य गंगाजी को दूसरे तीर्तों के समान समझता है वह अवश्य नर्क में जाता है। भगवान के चरणों से उत्पन हुई गंगाजी के पवित्र जल को श्वीशिव जी अपने मस्तक में धारन करते हैं। वह ब्रम्हा जो संदेहरहित प्रकृती से अलग और निर्गुन है ब्रमांड में उसकी समानता किस्से हो सकती है। गंगाजी का नाम हजारों योजन दूर से ही लेने वाला नर्क में नहीं जाता इसलिए मनुष्य को अवश्यमेव गंगाजी में सनान करना चाहिए। हे वैशिय जो ब्राहमन दान लेने का अधिकारी होकर भी दान नहीं लेता वहाकाश के नक्षत्रों में चंद्रमा के समान है। जो कीचर से गौ को निकालता है, जो रोगी की रक्षा करता है या जो गौशाला में मरता है वहाकाश में तारा होता है। प्रानायाम करने वाले मनुष्य सदैव उत्तमगती को प्राप्त होते हैं। प्राता समय स्नान के पश्चात जो सोला प्रानायाम करते हैं वह घोर पापों से बच जाते हैं। जो पराय स्त्री को माता समान मानते हैं वह यम की आतना को नहीं भोगते। जो मन से भी कभी पर स्त्री का चिंतन नहीं करता वह दोनों लोकों को अपने आधीन करता है। जो पराय धन को मिट्टी के समान समझता है वह स्वर्ग में जाता है। जिसने क्रोध को जीत लिया मानो उसने स्वर्ग को ही जीत लिया जो माता पिता की सेवा देवता तुल्य करता है वह यमद्वार नहीं देखता और जो गुरू की सेवा करते हैं वह ब्रह्मलोग को प्राप्थ होते हैं शील की रक्षा करने वाली स्त्री धन्य है शील भन करने वाली स्त्री अमलोग जाती है जो वेदों और शास्त्रों को पढ़ते हैं या पुरान और सहिता पढ़ते और सुनते हैं तथा जो स्मृति का व्याख्यान और धर्म शास्त्र समझते हैं या जो वेदान्त में लीन रहते हैं वह पापरहित होकर ब्रह्मलोग को प्राप्त होते हैं जो अग्यानियों को वेदशास्त का ज्यान देते हैं वेदेवताओं से भी पूजित होते हैं यमदूर्थ ने कहा कि वैशिय श्वेष्ट यम्राज ने हमको वही आग्या दे रखी है कि तुम किसी वैशनव को मेरे पास मत लाओ हे वैशिय पापी लोगों को इस संसार रुपी नर्क को पार करने के लिए भगवान की भक्ती के सिवाए दूसरा और कोई उपए नहीं भगवान की भक्ती न करने वाले मनुश्य को चांडाल के समान समझना चाहिए भगवान के भक्त अपने माता पिता दोनों के कुलों को तार देते हैं और उनको नर्प में नहीं रहने देते और जो मनुष्य वैशनव का भूजन करते हैं वे भी भगवान की कृपा से श्वेश्ट गती को प्राप्त होते हैं बुद्धिमान को सदैव वैषनव का अन्नखाना चाहिए। इससे बुद्धी पवित्र होकर मनुश्य पाप नहीं करता। गोविन्दाय नमह इस मंत्र का जाप करता हुआ जो मनुश्य मृत्यू को प्राप्त होता है वो परमधाम को प्राप्त होता है इसमें कोई संदेह नहीं है जो हुँ नमः भगवते वासुदेवा यहमन मोना रायन इस द्वाद शाक्षर मंत्र यहु अश्टाक्षर मंत्र का जाप करता है उसके ब्रहमर इत्यादी बड़े पापनश्थ हो जाते हैं एती श्री माग मास माहत्म्य दस्वा अध्याय समाप्त, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे क्रिशन हरे क्रिशन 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 हरे हरे